परसेंट की मजबूती है। आज इस पे दिग्गज ब्रोकरेज फर्म JP Morgan की रिपोर्ट आई है। क्या है उनका कहना, ये सारी डिटेल्स लेकर हमारे साथ अशेषा जुड़ रही हैं। अशेषा, बताइए JP Morgan का क्या व्यू है Zomato पे?
जी हाँ, JP Morgan ने एक नोट निकाली Zomato पर, जहां उन्होंने कहा कि अभी बहुत जल्दी है बॉटम फिश करना। बॉटम फिश यानी स्टॉक डिक्लाइन हो रहा है, उसके कारण खरीदारी करने में हमें गाय नहीं करनी चाहिए। और JP Morgan अभी Zomato के वैल्यूएशंस को डिफरेंट पर्सपेक्टिव से एनालाइज कर रहा है। स्टॉक याद रखें, Zomato का आईपीओ नवंबर में आया था और नवंबर के हाई से स्टॉक ऑलरेडी 42% करेक्ट हो चुका है और ये डिक्लाइन हमने ग्लोबल मैक्रो फैक्टर्स के कारण देखे, जो broader global tech sell off के कारण दिखाई दे रहे हैं। इंटरेस्ट रेट्स अभी सेटल होने बाकी है और Zomato ने यही कहा कि डिक्लाइन के कारण हमें खरीदारी करने में घाई नहीं करनी चाहिए। रिवर्स डीसीएफ JP Morgan के वैल्यूएशंस के मुताबिक 12.2% का weighted average cost of capital price in कर रहे हैं और Zomato की सेंसिटिविटी WACC के अजम्पशंस को से शार्पर है एज कंपेयर टू जो होनी चाहिए। Zomato में बहुत डाउन साइड सिनेरियो हम देख सकते हैं एज कंपेयर टू अपसाइड और JP Morgan ने ऐसा भी कहा कि Zomato अपने पीयर्स से ज़्यादा करेक्ट हो चुका है और ग्लोबल पीयर्स से प्रीमियम वैल्यूएशंस पे ट्रेड कर रहा है।
धन्यवाद अशेषा ये सारी डिटेल्स हमारे सामने रखने के लिए। तो JP Morgan का कहना है कि अभी जल्दी मत करिए Zomato के शेयर में इन्वेस्ट करने के लिए, क्योंकि और भी गिरावट देखने को मिल सकती है। और कल हमने देखा था इस इनके कंपेटिटर स्विगी को बेहतरीन वैल्यूएशंस मिले थे, उसके चलते भी ये स्टॉक पे प्रेशर था। तो आज एक अच्छा रीबाउंड देखने को मिल रहा है, आगे की चाल स्टॉक की ट्रैक करनी होगी, पर JP Morgan ज्यादा बुलिश नहीं है इस पे।